सुमन और तीर्थ ने किया ऋषि के लिए एक दूसरे का हाथ थामने का फैसला, करेंगे शादी। Devika Hui Gusse Se Aag Babula. Colors TV के शो Suman Indori के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसा कि ऋषि अपनी बहन सुमन से ये मांग करता है कि वो तीर्थ का हाथ थाम ले और उसके संग शादी कर ले। यहाँ पर सुमन का ये कहना है कि ये बिल्कुल भी संभव नहीं है। जहाँ पर सुमन के आंखों में आंसू है, लेकिन वो ऋषि के लिए तीर्थ संग शादी करने को नहीं है तैयार। लेकिन यहाँ पर तीर्थ ने ले लिया है फैसला, जिसके चलते वो मंगलसूत्र के साथ सुमन के पास आ पहुंचा है और यहाँ पर सुमन को मंगलसूत्र दिखाते हुए तीर्थ का ये कहना है कि ऋषि के लिए उन्हें ये बड़ा कदम उठाना ही पड़ेगा और उन्हें शादी करनी पड़ेगी सिर्फ और सिर्फ ऋषि की मांग पूरी करने के लिए, जिसके चलते तीर्थ है सुमन का हाथ थामने को तैयार और यहाँ पर सुमन बुरी तरीके से शौक नजर आ रही है। वहीं दूसरी तरफ देविका ने पहले ही हंगामा मचा रखा है, जहां पर देविका को इस बात पर काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा है कि आखिरकार तीर्थ देविका की बहन को मंडप पर अकेला छोड़कर सुमन के पास कैसे जा सकता है। और अब जब ऐसे में देविका को ये खबर मिलती है कि सुमन संग करने वाला है तीर्थ शादी, तो यहाँ पर गुस्से में आग बबूला होती हुई देविका नजर आ रही है। वेल, ऐसे में क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।